Welcome back to my channel. आज हम वीडियो में जिस टॉपिक पर बात करेंगे वो है कि हमल में anwal ka neeche hona। नॉर्मल डिलीवरी अगर ऑपरेशन भी हो तो इसमें होता ये है कि पहला बच्चा बाहर आता है और फिर आवल, जिससे बच्चे को खून मिलता है, वो बाहर आती है। आवल का मकसद ये होता है कि बच्चे को खून मुहैया करती है और इसके अलावा ऐसे हार्मोन पैदा करती है जिससे कि बच्चा नौ महीने माँ के पेट में महफूज रहता है और अगर हार्मोन कम हो जाए तो वक्त से पहले या तो दर्दें लग जाती हैं या फिर बच्चा ज़ाया हो सकता है। कुदरती तौर पर बच्चेदानी में बच्चा सामने होता है और ऊपर वाली जगह पर आवल होती है, या ये भी हो सकता है कि आवल दोनों साइड में से किसी एक पर हो, मतलब या तो दाएं तरफ हो या बाएं तरफ या फिर ऊपर हो। अगर इन तीनों में से किसी साइड पे हो तो ये कुदरती तौर होती है और ये बिल्कुल नॉर्मल होता है। लेकिन कुछ मामला में होता ये है कि बच्चा ऊपर की तरफ होता है जबकि बच्चेदानी के मुंह के ऊपर आवल पड़ी होती है। इसके चार दर्जे होते हैं। अगर तो आवल बच्चेदानी के मुंह के बिल्कुल ऊपर पड़ी हुई है तो इसको कहते हैं ये कि ये आवल का दर्जा चार है, यानी कि ग्रेड फोर है। इस सूरत हाल के अंदर बच्चेदानी के मुंह के आगे आवल पड़ी होती है तो नॉर्मल डिलीवरी तो बिल्कुल भी मुमकिन नहीं है और मरीज़ को अगर दर्दें लगे तो ऑपरेशन करना पड़ता है और इसमें अगर खून बहुत ज़्यादा पड़ने लगे तो बच्चेदानी भी निकालनी पड़ सकती है। दूसरे नंबर पर है दर्जा तीन, यानी कि ग्रेड थ्री। अब इसमें होता यह है कि आवल जो है बच्चेदानी के बिल्कुल तो मुंह पर नहीं होती, इसका कुछ हिस्सा बच्चेदानी की दीवार के साथ होता है जबकि एक हिस्सा बच्चेदानी के मुंह के ऊपर होता है। तो इसमें भी नॉर्मल का चांस बिल्कुल भी नहीं होता। इसमें भी खून ज़्यादा पड़ने की वजह से बच्चेदानी को निकालना पड़ सकता है। इसमें अगर खून मतलब इसमें ये हो सकता है कि इसका खून पड़ने के बाद जो है वो खून को कंट्रोल कर लिया जाए तो इस सूरत में जो होती है वो बच्चेदानी फिर नहीं निकालनी पड़ती। अब जो इसमें दर्जा नंबर दो है तो इसमें जो आवल होती है वो बच्चेदानी की दीवार के साथ लगी होती है और इसका एक हिस्सा जो है बच्चेदानी के मुंह तक पहुंच तो रहा होता है लेकिन इससे मुकम्मल तौर पर ढांप नहीं रहा होता। मतलब ये है कि दीवार वो एक साइड पे दीवार के साथ लगा हुआ है और ज़्यादा हिस्सा जो है उसका दीवार के साथ लगा हुआ है, लेकिन उसका कुछ हिस्सा जो होता है वो बच्चेदानी के मुंह पर होता है लेकिन उसको मुकम्मल तौर पर ढांपा नहीं होता। तो इस सूरत में नॉर्मल डिलीवरी जो करवाना होता है वो भी रिस्क होता है। उसमें जो है वो माँ के लिए भी, हमला के लिए भी ख़तरा बन सकता है और बच्चा भी अपनी जान से जा सकता है। तो इसलिए इसमें भी ऑपरेशन करवाना ही बेहतर होता है। लेकिन इसमें ये होता है कि बच्चेदानी के बाद जो है वो ऑपरेशन के बाद ज़्यादा खून जो पड़ने के चांस होते हैं वो बहुत कम होते हैं और इसमें इस तरह का कोई मसला ना हो। अब जो दर्जा नंबर एक है इसमें होता यह है कि आवल का जो ज़्यादातर हिस्सा है बच्चेदानी की दीवार के साथ तो होता है और कुछ हिस्सा बच्चेदानी के मुंह तक पहुंच रहा होता है, लेकिन इसने जो है बच्चेदानी का मुंह जो है वो मुकम्मल तौर पर ढांपा नहीं होता, तो इसको कहते हैं दर्जा एक।
वक्त के साथ साथ ये आवल ऊपर की तरफ चली जाती है और, और जो बच्चा है वो नीचे की तरफ अपनी जगह बनाने लगता है और इसमें नॉर्मल डिलीवरी का जो चांस है वो काफ़ी ज़्यादा हो जाता है। ये जो दो तो हो गई आंवल की चार किस्में। एक दर्जे में नॉर्मल डिलीवरी हो सकती है और आंवल के जो दर्जा नंबर दो है उसमें बच्चेदानी के मुंह को किसी हद तक तो ढांपा होता है, तो इसमें जो है नॉर्मल डिलीवरी हो सकती है, लेकिन उसमें ख़तरात ज़्यादा होते हैं, मतलब उसमें पेचीदगियाँ जो है वो ज़्यादा होती हैं, खून पड़ने के जो चांस होते हैं वो डिलीवरी के बाद ज़्यादा हो सकते हैं। तो इसमें भी अगर ऑपरेशन करवा लिया जाए तो बेहतर है। लेकिन जो इसका दर्जा नंबर तीन और चार है, दर्जा तीन में भी मतलब आ, उसका ब, ब, जो बच्चेदानी का मुंह है उससे मुकम्मल तौर पर ढांपा होता है, एक साइड पे होती है आवल दीवार के साथ लगी हुई, लेकिन उसने मुंह जो है वो मुकम्मल तौर पर ढांपा होता है, तो उसमें भी डिलीवरी जो नॉर्मल डिलीवरी नामुमकिन है, ऑपरेशन ही होता है। और जो दर्जा नंबर चार है वो तो बड़ी ही मुंह के ऊपर होती है, तो उसमें भी बिल्कुल चांस नहीं होते। अब जो नावल का नीचे anwal ka जो neeche hona है, इसमें क्या क्या पेचीदगियाँ हो सकती हैं। वो हामला जिनकी आवल नीचे तो इन्हें छठे सातवें आठवें महीने में खून छूट सकता है। जैसे ही वो कोई भारी काम करती हैं या फिर बच्चे की जो हरकत जब करता है तो उससे भी दर्दें शुरू हो जाती हैं और आवल से खून छूट जाता है। बाज़ औक़ात खून इतना ज़्यादा पड़ने लगता है कि मरीज़ की जान बचाने के लिए उस वक्त से पहले जो है वो ऑपरेशन करना पड़ता है। लेकिन डॉक्टर की कोशिश ज़रूर होती है कि खून को रोका जा सके और खून की कमी को पूरा किया जा सके। तो हामला के साथ तीन से चार ऐसे लोग ज़रूर होने चाहिए जो फ़ौरन खून दे सकें और मरीज़ को जो है वो अपने खून का ग्रुप पता होना चाहिए, क्योंकि इस सूरत में अगर आप इमरजेंसी लेके जा रहे हैं और मरीज़ को खून के अपने ग्रुप का ही नहीं पता और वो आप क्या लेके जाएंगे, मतलब अगर मरीज़ को अपने खून के ग्रुप का पता तो आप उसी ग्रुप के बंदे लेके जाएंगे, और अगर मरीज़ को खून के ग्रुप का ही नहीं पता और अगर आप साथ में तीन चार लोग लेके भी गए तो जब जब वो वहाँ पे टेस्ट होंगे तो उनका ग्रुप और निकल आए तो फिर वहाँ पे इमरजेंसी कुछ भी हो सकता है। तो इसलिए जो है वो इस तरह का मसला हो तो कम से कम मतलब जो मरीज़ का हामला का ग्रुप हो उससे रिलेटेड ही बंदे लेके जाने चाहिए। दूसरी पेचीदगी इसमें ये हो, हो सकती है कि इसमें नॉर्मल डिलीवरी मुमकिन नहीं है, इसमें नॉर्मल डिलीवरी मतलब ना ही करवानी चाहिए। अगर हामला का पहले ऑपरेशन हुआ हुआ है और खून बहुत ज़्यादा पड़ रहा हो तो फ़ौरन ऑपरेशन करना पड़ सकता है। और हामला की जो है पहले से तीन से पाँच बोतलें जो है वो खून का इंतज़ाम लाजमी करे और बाज़ औक़ात माँ की जान बचाने के लिए बच्चेदानी को भी निकालना पड़ सकता है ताकि आवल भी साथ ही निकल जाए और खून रुक सके। अगर आवल नीचे है और आमला को बार बार खून पड़ रहा है तो इस सूरत हाल में ये बच्चे की जो वो नशोनुमा है उस पर असर पड़ सकता है कि आवल के ज़रिए बच्चे को खून मिल रहा है तो अगर वो खून ज़ाया हो रहा है तो वो बच्चे की तरफ मुकम्मल खून नहीं जा रहा, तो ऑटोमेटिकली जब बच्चे को अपनी खुराक पूरी नहीं मिलेगी, जब उसकी तरफ खून मुकम्मल नहीं जाएगा तो बच्चे की जो नशोनुमा पे उस पर तो असर होता ही है। जिन औरतों में आवल नीचे हो और इसका दर्जा एक हो, इन औरतों की जो नॉर्मल डिलीवरी की जाए तो उन औरतों को पैदाइश के बाद जो खून का पड़ना है वो उन औरतों की निस्बत ज़्यादा हो सकता है जिनकी आवल बच्चेदानी की ऊपर वाली जगह पर थी।
इनकी डिलीवरी में भी जो थोड़ी बहुत पेचीदगी हो सकती है। मैं अब जो हमल है और आप अगर उसमें आपने अल्ट्रासाउंड करवाया है तो आप के पाँचवा महीना और आपके पहले जो बच्चे वो नॉर्मल हुए हैं तो आवल साइड पर होती जाएगी और बच्चा अपनी जगह जो है वो नीचे की तरफ बना लेगा। इसमें इतना ये नहीं है कि अगर आपने आपको बता दिया गया जी आवल नीचे है और आपको पाँचवा महीना तो वो ख़तरा हो सकता है। उसमें ये है कि जैसे जैसे बच्चा जो है वो बढ़ता जाएगा तो आवल साइड पे होती जाएगी और बच्चा जो है वो नीचे की तरफ आना शुरू हो जाएगा और आवल जो है वो साइड पे होती जाएगी, होती होती वो ऊपर चली जाएगी। तो उसमें इतना घबराने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन जब तक आवल साइड पे नहीं होती उस वक्त आपने मुकम्मल एहतियात लाज़मी करनी है। लेकिन वो हमला जिनका पहले बच्चे ऑपरेशन से हुए और अब अब वो आवल नीचे की साइड पर हो और आठवें महीने तक इनकी जो आवल है वो नीचे की तरफ रहती है, तो इसका मतलब यह है कि इनकी डिलीवरी में बहुत ज़्यादा पेचीदगियाँ हो सकती हैं। वो अपना ऑपरेशन जो है वो किसी अच्छे से अस्पताल से करवाएं और अपने जो है वो मुकम्मल खून के टेस्ट करवाएं। चार से पाँच लोग ऐसे साथ में लाजमी रखें जो इमरजेंसी की सूरत में फ़ौरन खून दे सकें, ताकि अगर आपकी बच्चेदानी को बचाने की कोशिश की जा रही है तो खून का ज़्यादा पड़ने की वजह से बच्चेदानी को ना निकाला जाए। ज़ाहिर है ऑटोमेटिकली अगर आपके पास आपकी बच्चेदानी बच सकती है, लेकिन अगर खून बहुत ज़्यादा पड़ रहा है और आपके पास खून का इंतज़ाम भी नहीं है तो फिर मजबूरन डॉक्टर को आपकी जो बच्चेदानी है उसको निकालना पड़ेगा आपकी जान बचाने के लिए। अगर उस वक्त खून का इंतज़ाम नहीं है और वो बच्चेदानी को भी नहीं निकालेंगे तो फिर हमला की जान जाने का ख़तरा होता है। तो इसलिए बेहतर ये है कि बच्चेदानी को और हमला को बचा लिया जाए और खून का इंतज़ाम होगा तो ये मुमकिन होगा और वो फ़ौरन जो है वो खून लगा देंगे। anwal ke neeche hone से बच्चे को एक ही ख़तरा हो सकता है कि वक्त से पहले डिलीवरी करनी पड़ सकती है, टाइम से पहले उसे दर्दें लग जाएंगी और आवल नीचे है तो इस सूरत में वक्त से पहले ऑपरेशन कर दिया जाएगा। नहीं तो अगर दर्दें लगी हुई हैं तो बच्चे का वो बच्चे वाली दर्दें हैं और बच्चा जो है वो नीचे की तरफ दबाव डाल रहा है तो उसमें उस सूरत में ये होगा कि आवल फट जाएगी और बच्चा जो है वो ज़ाहिर है वो तो नीचे की तरफ दबाव डाल रहा है और अगर आवल फट गई तो वो खून जो पड़ेगा वो बहुत ज़्यादा नुकसान का बाइस बनेगा। तो इसलिए फिर वक्त से पहले जैसे दर्दें शुरू होती हैं तो फिर वो दर्दें रोकी नहीं जा सकती, तो इस वजह से वो वक्त से पहले डिलीवरी हो जाएगी। उम्मीद है आपको वीडियो से मुफीद मालूमात मिली होंगी। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा और चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अपना बहुत सा ध्यान रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।